किसान नेता rakesh tikait पर एक शख्स ने स्याही फेंक दी। वो बेंगलुरु के Gandhi Bhavan में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। पुलिस ने स्याही फेंकने वाले शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। प्रेस वार्ता के दौरान धक्का मुक्की के बाद इसको अंजाम दिया गया। स्याही फेंकने के बाद शख्स को लोगों ने घेर लिया। यह घटना बेंगलुरु प्रेस क्लब की बताई जा रही है। यहां rakesh tikait प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उसी वक्त शख्स ने स्याही फेंक दी। इसके बाद rakesh tikait के समर्थकों ने स्याही फेंकने वाले शख्स को पकड़ लिया। कार्यक्रम में जमकर कुर्सियां भी चलीं और मारपीट भी हुई। बताया जा रहा है कि ये स्याही स्थानीय किसान नेता के चंद्रशेखर के समर्थकों ने फेंकी। rakesh tikait के अलावा आरोपियों ने युद्धवीर सिंह पर भी काली स्याही फेंकी है। यह घटना उस समय हुई जब टिकैत पत्रकारों से बात कर रहे थे। इसी दौरान कुछ युवक वहां आए और स्याही फेंक दी। अचानक हुई इस घटना के दौरान rakesh tikait के चेहरे, कपड़ों और पगड़ी पर स्याही गिरी। उस दौरान आरोपियों ने धक्का मुक्की भी की और कुर्सियां भी तोड़ी। Video desk, Amar Ujala dot com.
Download करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।